नमस्कार दोस्तों यह आप देख पार हैं आज हम दो चीज़े नहीं चीज़ लेके आए हैं यह ऐसी वैसी लगडी नहीं है यह चमतकारी विजय सार की लगडी है विजय सार के प्लांट के बारे में आपने सुना होगा यह डाइबिटीज में काफी ज्यादा कारगर साबित ह जोता है आज हम बात करेंगे इसका एक और चमतकार के बारे में यह लकड़ी, specially उस्वेशल्स की मेरा प्त्री के समश्या के लिए, जिन्वी रोग्यों के पत्री के समश्या रहती है, आज हम किड़िसौन के बिना किसी महेंगे दवाई के चुट्कियों में निकल जाएगी तो दोस्तों अब हम बात करेंगे इसका कैसे उप्योग करना है तो मैं डॉक्टर एस्फोगाट मदर होस्पिटल हिसाब से आज आपके लेकर आये हुए डेसीन उसका जिसमें हम पत्री को जड़ से खतम यहां इतने से पानी के अंदर गिलास का चुक्ता इसा पानी ले लो उसके अंदर डाल के रख दो रात को भीगो के रख दो और सुवे इसका लगड़ी को बाहर निकाल लो और इसका सुवे खाली बेट सेवन करना है जिन भी रोगियों के जो किड्नी सोन की समश्च्या है बिना किसी दर्ध के पत्री छोटे-छोटे कड़ों में तूटके निकल जाएगी और दूसरी चीज़ के आपरे में बालमखिरा का जो उपयोग किया जाता है आपको आधा किलो बालमखिरा ले लेना है और इसको तीन लीटर पानी सुन पारेगा ना तीन लीटर पानी में आपको उपवानना है जब पानी आपका आदा लीटर बचे तब उस पानी का आपको डेली सुवेख खाली पेट सेवन करना है यह दोनों चीजों का आप सुवेख खाली पेट सेवन करो तो आपकी पत्री बिना ओप्रेशन के बिल्कुल एजिली तरीके से निकल जाएगी चोटे-चोटे कड़ों में तूट के निकल जाएगी तो दोस्तों मेरे दोरा बताएगे जानकारी से संतुस्ट है तो उन लोगों तक की ये वीडियो को शेर कर दीजिए जिनको पत्री की समच्चा है इसके लावा और कोई आप को शमच्चा रहती है तो आप मदर होस्पिटल के अंदर विजट कर सकते हैं या मेरे देशिन उसके फोलो कर सकते हैं उन से भी आप अपने बिमारी को चुटकियों में ठीक कर सकते हैं इसके लावा काफी लोगों एक क्योशन रहता है कि मैं आपने वीडियो कंप्लीट नहीं डाल पाता हूं तो कंप्लीट इसलिए नहीं डाल पाता है क्योंकि फेस्बुक सेशन में यह 90 सेगेंड की वीडियो डलती है इसलिए कंप्लीट इवीडियो नहीं डलती है तो उस चीज़ के लिए छमा करो आप मेरा यूटूब चैनल फोलो कर सकते हो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपने इस्टाग्राम चैनल फोलो कर सकते हैं जिस पर आपको कंप्लीट वीडियो मिल जाएगी इसके अलावा अगर आप पूर कोई क्वेरी है कोई क्वेशन है तो आप कमेंट बॉक्स में डालिए उसका मैं रिप्लाई करने की कोशिज करूँगा और चाहला इस वीडियो को शेयर करिए लाइक करिए कमेंट करिए तो